नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr Arvind Namdeo. मैं Shivalaya Hospital कोलार Bhopal में पेट एवं लिवर रोग विशेषज्ञ के रूप में कार्यरत हूं। आज का वीडियो जो हम करने वाले हैं वो है कोविड कोरोना वायरस जो है उसके कारण पेट की बीमारियां। ये सवाल बहुत कॉमनली पूछा जाता है। आ, कोरोना जो वायरस है पिछले चार साल से तीन चार सालों से हम सब देख रहे हैं और हमें मालूम है कि ये मेनली जो है चेस्ट को इन्फेक्ट करता है, लंग्स में इन्फेक्शन करता है और सारे सिम्टम जो है सांस के ज़्यादातर आते हैं इसमें। पर हम ये अवेयर हैं कि इसमें मुंह का स्वाद भी चला जाता है और थोड़ा बहुत पेट की तकलीफ़ें भी होती हैं। जो सिम्टम्स हैं उनमें नौशिया, दस्त लगना या कब्ज़ का बढ़ जाना, ये सब बहुत कॉमन है। सवाल ये पूछा जा रहा है कि क्या कोविड ठीक होने के बाद भी पोस्ट कोविड इन्फेक्शन या पोस्ट कोविड जीआई सिम्टम्स या लिवर डिसऑर्डर हो सकते हैं? तो इसका छोटा सा जवाब तो ये है कि अभी इसके बारे में बहुत सारा लिटरेचर आ रहा है और बहुत सारी चीज़ें साइंस में, मेडिकल साइंस में डेटा कलेक्ट हो रहा है और उसमें कंक्लूजन ये है कि हाँ, पोस्ट कोविड थोड़े से जो पेट के लक्षण, पेट की जो तकलीफ़ें हैं वो बढ़ जाती हैं कुछ लोगों में। तो ऐसा होता क्यों है कि पोस्ट कोविड हो, तो इसको मैं थोड़ा सा शुरू से समझाता हूँ। देखिए, जो कोविड वायरस है, कोरोना जो वायरस है, ये बेसिकली कोई भी वायरस हमारी बॉडी में जब जाता है तो हमारी इम्यूनिटी उसके अगेंस्ट काम करती है। वायरस तो सेम है, जो लगभग अगर हम फॉर एग्जांपल मान लें सौ लोगों के अंदर इन्फेक्शन करेगा तो ऐसा है कि ये जो वायरस है इसके अगेंस्ट हमारी इम्यूनिटी सबसे इम्पॉर्टेंट है, जो हमारी खुद की आत्मरक्षा प्रणाली है। और ये जेनेटिकली हर इंसान में अलग तरह से डिज़ाइन होती है, थोड़ा डिफरेंस हर इंसान में होता है उसकी इम्यूनिटी में। और ये कैसे रिएक्ट करेगी वायरस के अगेंस्ट, उससे बहुत सारे सिम्टम्स डिपेंड करते हैं कि मरीज़ को क्या आने वाले हैं। कई बार वायरस जैसे सेम है लेकिन कुछ लोगों में रिएक्शन ज़्यादा होती है तो वो अचानक से तेज़ी से उनकी हालत बिगड़ती है और वो सीधे आईसीयू में पहुंचते हैं और उनको बचाया भी नहीं जा सकता। ये देख रहे हैं हम लोग। बहुत सारे मरीज़ हैं जिनमें माइल्ड रिएक्शन होती है तो वो कुछ दवाइयाँ खाते हैं, कुछ आराम करते हैं, कुछ काढ़ा, कुछ हल्का, कुछ भी मतलब सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट लिया, पैरासीटामोल, हल्की सी एंटीबायोटिक अगर इन्फेक्शन लग रहा है, और वो ठीक हो जाते हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका बहुत ज़्यादा परसेंटेज है कि उनको पता भी नहीं चलता कि कब कोविड उनको हो गया, यानी वायरस आया और उनकी इम्यूनिटी ऐसी थी कि पहले से ही क्रॉस इम्यूनिटी होने के कारण विदाउट एनी सिम्टम्स वो क्लियर भी कर दिया, जो बहुत बड़ा चंक है। इसलिए आप देखेंगे कि यूरोप, अमेरिका जहाँ infections, upper respiratory tract infection कम होते हैं, वहाँ पे मॉर्टेलिटी और कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा हुए। हिंदुस्तान में साल में दो बार वायरल इन्फेक्शन लगभग लगभग होता ही रहता है, because कि हम एक ट्रॉपिकल कंट्री है, तो उसकी जो क्रॉस इम्यूनिटी भी हमारे काम आई है और जो कोविड के इन्फेक्शंस है उनके रिजल्ट्स हमारे यहाँ बहुत डिफरेंट रहे हैं।
ये समझना इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जब ये वायरस शरीर में आता है तो इम्यूनिटी के अगेंस्ट, जो इसके अगेंस्ट इम्यूनिटी डेवलप होती है, जो एंटीबॉडीज़ और जो हमारे लिम्फोसाइट्स ग्रो करते हैं, वो वायरस को क्लियर करते समय हमारे शरीर को भी कई जगह से जो रिएक्शन होती है उसको इन्फेक्ट करते हैं, और इस अफेक्ट करने की प्रोसेस में लगभग सभी अंगों पे थोड़ा-थोड़ा असर आ सकता है। ये हमको समझना होगा। यानी कि हमको अगर हम मस्कुलर स्केलेटल सिस्टम मान लें तो थोड़ा जॉइंट पेन, बॉडी में दर्द, ये सब भी होगा। अगर लिवर में आए तो हल्की सी लिवर में सूजन आ सकती है, जिसके लिए अलग से ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती ज़्यादातर। सेम लंग्स में है तो लंग्स में इसमें ज़्यादा इम्पैक्ट आता है, ब्रेन में भी आ सकता है, हल्का सा सूजन आ सकता है जिससे चिड़चिड़ापन ये सब चीज़ें रह सकती हैं, और ये वेरी करता है। और ये सिर्फ इसमें नहीं, और भी दूसरे वायरस के अगेंस्ट इम्यूनिटी से ऐसा होता है। कई बार वायरस भी ये सब प्रॉब्लम करता है। तो आज का सवाल ये था कि क्या कोविड से पेट के सिम्टम्स बढ़ते हैं? बिल्कुल बढ़ते हैं, क्योंकि पोस्ट कोविड जो ऐसा देखा जा रहा है कि जो इरिटेशन है, मोटिलिटी डिसऑर्डर से वो बढ़ गए हैं। यानी जैसे फॉर एग्जांपल सबसे कॉमन आईबीएस है, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, इसके इंसिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़े हैं पोस्ट कोविड। लोगों में जो डायरिया और कॉन्स्टिपेशन के इंसिडेंस बढ़ गए हैं। गैस्ट्रोपेरेसिस, डायबिटिक पेशेंट में जिनमें गैस्ट्रोपेरेसिस होता है उनके इंसिडेंस बढ़ गए हैं। पर से कोविड के चलते पेट के सिम्टम्स या उनमें कोई ऐसी बहुत गंभीर समस्या नहीं आई है। कुछ हद तक बच्चों में पोस्ट कोविड ज़रूर एक एम आई एस सी करके कहलाता है, मल्टीपल इन्फ्लेमेटरी सिंड्रोम करके रहता है, तो वो ज़रूर कभी-कभी बहुत ज़्यादा परेशान करता है। बच्चों में बहुत सीवियर पेन होता है एब्डोमेन का, उनको बहुत सारे लक्षण आते हैं, क्रैम्पी पेन होगा, लूज मोशन, कॉन्स्टिपेशन जैसा होगा जो एपिसोडिक होता है, एंड समटाइम्स ये मल्टी ऑर्गन इन्वॉल्वमेंट करके गंभीर स्थिति भी पैदा करता है। अदरवाइज कोविड पर से पेट में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं करता है, लिवर में या इंटेस्टाइन में कोई ऐसी बहुत तकलीफ नहीं है कि बहुत गंभीर कुछ कॉम्प्लिकेशंस होता है, ऐसा नहीं है। तो मुझे लगता है कि जो एड्रेस आज का सवाल था कि क्या पोस्ट कोविड जीआई सिम्टम्स या लिवर डिजीज़ बढ़ती है, सिम्टोमेटिकली बढ़ती है। जिनको ऑलरेडी मोटिलिटी डिसऑर्डर है, डिस्पेप्सिया, गैस्ट्रोपेरेसिस, आईबीएस या कॉन्स्टिपेशन, इवन डायरिया, ये सब थोड़े दिनों तक बढ़ सकता है। अब सवाल ये कि कितने दिन रह सकता है, तो जनरली जो हमारी एंटीबॉडीज़ जो बनती हैं वो दो हफ्ते से लेकर दो महीने तक परसिस्ट करती हैं, तो ज़्यादातर ये सिम्टम्स जो है दो हफ्ते से दो महीने तक रह सकते हैं। एक्यूट कोविड में पेट के सिम्टम पाँच से सात दिन ही रहते हैं, पोस्ट कोविड वेरी करते हैं और ज़्यादातर इसमें बहुत घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। समय के साथ धीरे धीरे कुछ हल्की दवाइयों से पेट के लक्षण और लिवर की तकलीफ ठीक हो जाती है। I hope I could answer you कि कोविड से पेट में क्या अंतर आ सकता है। इसके बाद भी अगर कुछ सवाल या कुछ डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नमस्कार।